दोस्तों मेरे मोबाइल के स्क्रीन पे देख पा रहे हो कि यहाँ पे बैंक इन्फॉर्मेशन जो है वही डालना बाकी रह गया है। अगर मैं यहाँ पे बैंक सेलेक्ट करता हूँ, अकाउंट नंबर डालता हूँ, अकाउंट नंबर कंफर्म करना है, आईएफएससी कोड डालना है, then verify now पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे एक रुपये मेरे बैंक अकाउंट में जाएगा और ये कंफर्म हो जाएगा और मेरे बैंक अकाउंट में सीधे यहाँ पे चालीस हज़ार रुपये का अमाउंट यहाँ पे आ जाएगा। अब ये जो भी प्रोसेस है मैं आपको एक बार फिर से मैं अपने लैपटॉप के स्क्रीन पे यहाँ पे दिखाऊंगा, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। लेकिन मैं जो लैपटॉप के स्क्रीन पे दिखाऊंगा वो सेम प्रोसेस आप अपने मोबाइल पे भी कर सकते हैं। मैं वहाँ पे दूसरा नंबर अकाउंट डालूंगा और आपको दिखाऊंगा, लेकिन कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है, कंपलसरी है, नहीं होना चाहिए, होना चाहिए, वो चीज़ आप समझ लीजिए। भाई CIBIL स्कोर की बात करें तो 600 CIBIL स्कोर मिनिमम होना चाहिए। ओके, ध्यान से सुनिएगा मैं जो बोल रहा हूँ। पैन कार्ड, आधार कार्ड में जो नाम आपका लिखा गया है और जो डेट ऑफ बर्थ है एकदम बिल्कुल सेम होना चाहिए। आधार कार्ड से जो भी आपने रजिस्टर नंबर कराया है वो आपके पास होना चाहिए, उसके ऊपर ओटीपी आएगा। कुछ स्टेप मैं यहाँ पे बताता हूँ और मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में किसी ना किसी एप्लीकेशन से आपको लोन मिल जाएगा। अब ये क्या मैं बोल रहा हूं, अब ये आप इस वीडियो में देखेंगे कि मैं आपको कैसे मैं बोल रहा हूं कि आज इस वीडियो को देखने के बाद आपको 110% लोन मिलेगा। लेकिन कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो नहीं होना चाहिए, वो है कि जो आपके ओवरड्यू जो है वो नहीं होना चाहिए। और इस एप्लीकेशन से लोन नहीं मिले ऐसा हो ही नहीं सकता है। इसके अलावा भी मैं आपको दिखाऊंगा लाइव स्क्रीन पे भी आप और भी बेस्ट एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन से भी आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। मेरा प्रोसेस तो हो गया है कंप्लीट, जो कि 40,000 मेरे बैंक अकाउंट में इंस्टेंट आएगा, जो कि डिटेल्स यहाँ पे सभी बैंक के डालने का वही बाकी रह गया है। अगर इस चैनल पर नए हो, फर्स्ट टाइम मुझे देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिएगा ताकि इस चैनल की आने वाली हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपके फोन पे जाए और आप जो है अपनी नीड के हिसाब से वीडियो को देख सके। कुछ भी आपके मन में डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको जरूर हेल्प करूंगा। एक बात बोलना चाहूंगा, अगर आप फेक फर्जी किसी कंपनी एप्लीकेशन से फंसे हो तो मेरे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कीजिए, अदरवाइज आप जो है मुझसे ईमेल करके भी आप मुझे अपनी प्रॉब्लम बता सकते हैं। आपको मैं बता दूं कि बहुत सारे लोगों को, ये देख लीजिए यहाँ पे बहुत सारे लोगों को ऐसा प्रॉब्लम है, देख लीजिए कितना ईमेल पेंडिंग है, जबकि डेली मैं 100 मैं कोशिश करता हूँ 70 80 90 100 जो है ईमेल को चाह मैं, मैं क्रॉस करता हूँ, लेकिन फिर भी इतने सारे लोगों को प्रॉब्लम है। तो ये बात मैं आपको इस वीडियो में बोल रहा हूँ कि प्लीज़ खुद की अपनी मर्जी से फ़ोन में अगर कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रहे हो ना, एनबीएफसी है या नहीं है, लोगों का फीडबैक तो सबसे पहले देखना है। रेटिंग 3.5 से अबव होना चाहिए, 1 लाख से डाउनलोडिंग अबव होना चाहिए, अदरवाइज बहुत प्रॉब्लम है। पैसे आपके बैंक अकाउंट में नहीं आएगा, लेकिन गाली वाला कॉल जरूर आएगा। इस चैनल पर नए हो, अगेन I repeat, subscribe करके ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिएगा ताकि इस चैनल के आने वाली हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल की स्क्रीन पर जाए और आप जो अपनी नीड के हिसाब से वीडियो को देख सके। अब मैं और अभी मैं स्क्रीन पे आ गया हूँ, यहाँ पे आप देखेंगे कि मैं किस तरह से अप्लाई कर रहा हूँ। आप देखिए यहाँ पे, यहाँ पे नाम डालना है तो मैं नाम यहाँ पे डालता हूँ, ध्यान से देखिएगा।
और उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर को डालेंगे। उसके बाद आप जो है नीचे में यहाँ पे सेम वैसे ही आपको दिखेगा कंटिन्यू, तो आपको यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे कर रहा हूँ। ओके, उसके बाद इस नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, जो कि ओटीपी को आपको फिल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं फिल करता हूँ ओटीपी को। यहाँ पे ये कम डाउन टाइम चल रहा है, इससे पहले आपको यहाँ पे डालना है नाइन फोर सेवन ज़ीरो। उसके बाद नीचे में आपको यहाँ पे वेरीफाई नाउ पे क्लिक कर देना है। अब आपको मैं बताता हूँ यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे आपने बेसिक डिटेल्स यहाँ पे डालना है, इंटर योर बेसिक डिटेल्स। तो मैं यहाँ पे फीमेल पे सेलेक्ट कर रहा हूँ। ओके, उसके बाद यहाँ पे जो है पिन, पिन जो है आप देख पा रहे हो योर पिन कोड, वो मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ, तो वो देख लीजिए। एम्प्लॉयमेंट टाइप क्या है तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए, आप यहाँ पे सैलरी कर दीजिए। ओके, बैंक में पैसा आता है वही चीज़ यहाँ पे आप टिक मार्क कीजिए। उसके बाद कितना इनकम है मंथली आप यहाँ पे डालना है, तो मैं डाल देता हूँ यहाँ पे ट्वेंटी टू थाउजेंड। ओके, तो आप यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे क्या डाला है, आप यहाँ पे देख पा रहे हो। ओके, उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अभी आपको पैन कार्ड का नंबर डालना है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। सेम यही प्रोसेस जो है दोस्तों आपको करना है, और जो मैं करके आपको दिखा रहा हूँ। तो आप यहाँ पे पैन कार्ड का नंबर डाल दीजिए। अभी आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे मैंने पैन कार्ड का डिटेल्स डाल दिया है, जीमेल आईडी जो है वो डाल दिया है, डेट ऑफ बर्थ डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। ओके, ये वेरीफाई हो रहा है, थोड़ा सा हम वेट कर लेंगे। ओके, अभी अभी देख लीजिए मैं आपको जैसे कि बोल रहा था आप कहाँ कहाँ से एलिजिबल हो सकते हैं, यहाँ पे स्क्रीन दिखा रहा है और कहाँ पे कितना परसेंट का चांस है। तो देख लीजिए यहाँ पे मनी व्यू पे एक परसेंट का चांस है मेरे वाइफ का। यहाँ पे नीरा में जो है वो यहाँ पे पूरा का पूरा चांस है, मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे देख पा रहे हो कि एक परसेंट मनी व्यू में चांस है, देख पा रहे हैं यहाँ पे। और यहाँ पे नीचे में बता रहा है कि भाई आप जो है एलिजिबल है, यानी कि तीन मिनट में पैसे बैंक अकाउंट में जाएंगे। और यहाँ पे नीरा फाइनेंस से जो है वो मेरी एलिजिबल है। तो अब मैं मुझे यहाँ पे अप्लाई करने के लिए अभी मैं क्या करूँगा, डायरेक्ट यहाँ पे क्लिक करूँगा। अब यही प्रोसेस जो दोस्तों जो है आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आएगा, ये सब डिटेल्स है यहाँ पे आप देख पा रहे हो। अब इसका जो प्रोसेस अप्लाई करने का होगा वो अभी जो है यहाँ से हम कर सकते हैं। तो सभी डिटेल्स यहाँ पे शो कर रहा है, यानी कि मैं इसमें एलिजिबल हूँ। अगर मैं यहाँ पे कंपनी का नाम यहाँ पे डालता हूँ, किस कंपनी के नाम है ऐसे ही डालने के लिए मैं यहाँ पे ओके, उसके बाद मैं यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। इतना तो आपको पता चल गया कि मैं जो है किस जगह पे मैं एलिजिबल हूँ, सही है। और मुझे जो ये जो अमाउंट जो मुझे आ, मिला था, जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, मुझे जो यहाँ पे जो Approval मिला है ये मैं आपको बैक जाता हूँ। ओके, बैक जाता हूँ और आप यहाँ पे देखेंगे कि ये मुझे मनी व्यू से मिला था। तो मनी व्यू से मुझे नहीं मिल आ, मेरी वाइफ को नहीं मिला, लेकिन दूसरी जगह से मिला, जो कि मैंने सभी डिटेल्स यहाँ पे डाला हुआ है। मैं बैक हो रहा हूँ और आपको यहाँ पे दिख रहा है सभी डिटेल्स मैंने यहाँ पे डाला हुआ है, बिल्कुल बैक आ गया। और मुझे जो है यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड के अमाउंट जो है उसका एलिजिबिलिटी मुझे जो है यहाँ पे मिला था। सेव एंड लेटर पे क्लिक कर देता हूँ और अभी आप देखेंगे कि बिल्कुल मैं एग्जिट होता हूँ और ये एक जो है मनी व्यू एप्लीकेशंस हैं जो कि मैं यहाँ पे बैक करूँ और बैक करके मैं यहाँ पे फिर से ओपन करता हूँ। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि ये मुझे यहाँ पे सेव एंड लेटर पे क्लिक करके बैक आ गया हूँ, तो फिर ये दिखाएगा। तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे बैक करने के बाद अभी आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे बैंक डिटेल डालने के लिए कह रहा है और फिर से ये बोल रहा है कि एक रुपये। तो भाई इससे तो आपको ये पता चल जाएगा कि मैं यहाँ पे एलिजिबल नहीं हूँ तो और कहाँ पे एलिजिबल हूँ। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन से जाएंगे तो ज़्यादा बेस्ट होगा, अदरवाइज आप चाहें तो प्ले स्टोर से भी जा सकते हैं। और वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैंने पिन किया है लाइव प्रूफ वीडियो जो है दोस्तों सिक्सटी थाउजेंड तक अमाउंट मिला है और मिलियन डाउनलोडिंग फोर प्लस रेटिंग के साथ में जो कंपनीज हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, क्लिक करके वहां से भी चेकआउट कर सकते हैं। अब एक बार बोलना चाहेंगे, ओवरड्यू अगर किधर से भी अगर आपका है तो फिर यहाँ पे एनबीएफसी रजिस्टर्ड है ये सिर्फ, तो थोड़ा सा मिलना मुश्किल हो जाएगा, अदरवाइज आपको हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। और सबसे ज़्यादा बेस्ट होगी कि आप डिस्क्रिप्शन से जाएंगे तो आपको कहाँ पे आप एलिजिबल हैं वो चीज़ आपको ढूंढने की, समझने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो ऑटोमेटिकली पता चलेगा कि आप इस जगह से एलिजिबल हैं। बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं और इंटरेस्टिंग एक हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care.